Patna में हुए भारी जल जमाव को लेकर CM Nitish Kumar आज समीक्षा बैठक करेंगे। संभावना व्यक्त की जा रही है कि बैठक में पटना में जल निकासी के नए प्लान को अंतिम रूप दिया जा सकता है, ताकि भविष्य में जल जमाव की समस्या न हो। सीएम की समीक्षा बैठक से पांच दिन पहले से मुख्य सचिव, नगर विकास, आवास विभाग के प्रधान सचिव स्तर पर नए प्लान की तैयारियों को लेकर लगातार बैठकें कर रहे हैं। विभाग के अलावा नगर निगम, bihar शहरी आधारभूत संरचना विकास निगम लिमिटेड, बिजली विभाग और अन्य संबंधित विभाग भी नए प्लान की तैयारी में लगे हैं। सोमवार को शाम चार बजे से शुरू होने वाली बैठक के बाद स्थिति स्पष्ट हो जाएगी। ये भी माना जा रहा है कि समीक्षा बैठक में जो अधिकारी और कर्मचारी दोषी पाए जाते हैं, उन पर कार्रवाई भी हो सकती है। इस साल हुई जबरदस्त बारिश से राज्य के जलाशय पूरी तरह से भरे हुए हैं। कोई जलाशय सूखा नहीं है। तेईस में से सात जलाशय में पचास फीसदी से अधिक पानी है, दो में सौ फीसदी और एक में एक सौ दो फीसदी पानी भर चुका है। आगामी रबी और अगले साल खरीफ की रोपाई के लिए पानी की किल्लत नहीं होगी। पिछले साल जहां छह जलाशय सूखे थे, वहीं तेरह में दस प्रतिशत भी पानी नहीं था। केवल चार जलाशय ही ऐसे थे जिसमें पच्चीस फीसदी से अधिक पानी था। सितंबर के अंत में हुई बारिश से लंबे समय से सूखा झेल रहे दक्षिण bihar की नदियों में पानी की मात्रा काफी अधिक हो गई। पटना का eco park morning walk के लिए आज से खुल गया है। उनतीस सितंबर से eco park morning walk करने वालों के लिए बंद था। अधिक बारिश और जल जमाव के कारण चार पांच दिनों तक पार्क बंद रहने के बाद इसके तीनों गेट तीन से दस अक्टूबर के बीच आम लोगों के लिए खोल दिए गए, लेकिन मॉर्निंग वॉक करने वालों के लिए उसके बाद भी ये बंद था, जिसे आज से खोलने का निर्णय लिया गया है। Eco park के रेंज ऑफिसर अरविंद कुमार ने बताया कि मॉर्निंग वॉकरों के लिए पार्क को खोलने में देरी होने की बड़ी वजह मॉर्निंग वॉकर्स की बड़ी संख्या है। Eco park में हर सुबह सात से नौ हजार लोग मॉर्निंग वॉक करने आते हैं। उत्तर पूर्व मानसून की bihar से पूरी तरह विदाई सत्रह अक्टूबर तक हो सकती है। I am D Patna ने इसका पूर्व अनुमान जारी किया है। रविवार को पूरे bihar में बारिश नहीं हुई। छुटपुट बारिश bihar के एक दो जगह हुई है। ये बारिश तेज भी नहीं है, केवल बादल छाए रहे। पूरे bihar में ठंड ने अपना रंग दिखाना भी शुरू कर दिया है। न्यूनतम और अधिकतम तापमान bihar में सामान्य दर्ज किया गया है। पटना में शनिवार को प्रदेश का सर्वाधिक तापमान चौंतीस डिग्री से ऊपर रहा। पटना का तापमान रविवार को सामान्य ही रहा। सारण की Shiva Kumari Missus India worldwide championship दो हज़ार उन्नीस के ग्रैंड फिनाले में पहुंच गईं। ग्रैंड फिनाले अक्टूबर में ही यूरोप के ग्रीस में होगा। शिवा की इस कामयाबी को लेकर उसके मायके गोपाली में भी काफी खुशी का माहौल है। शिवा के पिता रामशंकर यादव, चाचा उमाशंकर यादव और हरिशंकर यादव ने बताया कि इस चैंपियनशिप का नौवां सीजन है। शिवा के पिता पुलिस अवर निरीक्षक के पद से सेवानिवृत्त हुए हैं। शिवा ने जमशेदपुर में वीमेंस कॉलेज बिष्टुपुर से स्नातक और एम बी ए की पढ़ाई की है। ब्यूरो रिपोर्ट, bihar tak.